हाँ तो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत है आप ही के अपने चैनल मनी गुरुजी पर। तो सबसे पहले फ्रेंड्स एक जरूरी अपडेट है आप सभी के लिए। फ्रेंड्स वो अपडेट ये है कि जैसा कि आप सभी जानते हो हमारे हर वीडियो में आप चल रहे हैं पेटीएम कैश गिव अवे, उसमें मैं एक आसान सा क्वेश्चन आपको पूछता हूँ, उसका जवाब आपको देना होता है कमेंट सेक्शन में। तो फ्रेंड लास्ट के जो हमारे गिव अवे थे उसके मैंने विनर जो है डिक्लेयर किए थे, जो विनर मैंने बताए थे वो बताए थे टेलीग्राम पर, तो टेलीग्राम से भी जुड़ जाइएगा, टेलीग्राम की लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में। तो फ्रेंड जिनको अभी तक पेटीएम कैश नहीं मिला है तो वो अपना जो नंबर है वो कमेंट सेक्शन जहां पर आपने आंसर दिया था वहां पर कमेंट सेक्शन में अपना नंबर जरूर से मेंशन कर दे, या इस वीडियो के नीचे भी आप मेंशन कर सकते हो अपना पेटीएम नंबर। अगर आप सेफ्टी चाहते हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी अपना नंबर सेंड कर सकते हो ताकि आपको पेटीएम कैश वहां पर मिल जाएगा। हालांकि फ्रेंड तो आपको पता ही है आईपीएल में थोड़ा सा मैं ज़्यादा बिजी रह रहा हूँ, जैसे ही मुझे टाइम मिलेगा मैं आपको वो सेंड कर दूंगा। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में भी होने वाला है पेटीएम कैश गिव अवे, इसमें भी मैं आसान सा एक क्वेश्चन आपको वीडियो के बीच में पूछने वाला हूँ, उसका आंसर आपको देना है वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन में। तो कमेंट में जो भी टॉप थ्री विनर होंगे, ध्यान रखना जो भी टॉप थ्री विनर होंगे उसे मैं देने वाला हूँ दो सौ, दो सौ और सौ रुपये का पेटीएम कैश। मतलब पहले और दूसरे नंबर पर जो आएंगे उन्हें दो सौ, दो सौ रुपये और जो नंबर तीन पर आएंगे उन्हें मिलेगा सौ रुपये का पेटीएम कैश। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। जैसा कि आप देख सकते हो ये जो मुका ये जो वीडियो है वो ग्रैंड लीग स्पेशल वीडियो है। इस वीडियो में हम ग्रैंड लीग के बारे में बात करेंगे, स्मॉल लीग के बारे में नहीं, बात नहीं करेंगे, वो ऑलरेडी मैंने मनी गुरुजी हमारे जो ऑफिशियल चैनल है उस पर बता ही दिया है। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो पर एक नजर डाल देते हैं पहले मैच पर। तो ये मुकाबला जो खेला जाएगा वो खेला जाएगा Gujarat Titan versus Lucknow Super Giants के बीच में। आज खेला जाएगा साढ़े सात बजे से वानखेड़े स्टेडियम मुंबई के ग्राउंड पर यह मुकाबला होने वाला है। अब friend Money Guruji special fact मैंने आपको ऑलरेडी बता ही दिया हमारे स्मॉल लीग वाले वीडियो में, एक बार आप फिर से नजर भी दौड़ा सकते हो अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है। फिर आप रिस्क है तो इसके वाले फैक्ट भी आप यहाँ पर देख सकते हो, बाकी आप स्कोरिंग पैटर्न वगैरह पर भी एक नज़र डाल सकते हो, लास्ट के दस गेम पर भी आप यहाँ पर नज़र डाल सकते हो। हम ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, डायरेक्टली एक नज़र डाल देते हैं दोनों ही टीमों की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन के बारे में क्या हो सकते हो। साथ ही साथ मैं आपको पूछने वाला हूँ पेटीएम कैश गिव अवे का क्वेश्चन, फिर हम देखेंगे ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन। तो फ्रेंड गुजरात जायंट्स की जो पॉसिबल प्लेइंग इलेवन है कुछ इस प्रकार हो सकती है। शुभमन गिल है, मैथ्यू वेड, फिर हम बात करें अभिनव मनोहर या रिद्धिमान साहा, डेविड मिलर, विजय शंकर, हार्दिक पंड्या, फिर आप देखोगे यहाँ से राहुल तेवतिया, राशिद खान, आर साई किशोर, मोहम्मद शमी और लोकी फर्ग्यूसन। तो कुछ इस प्रकार रह सकती है गुजरात की टीम। अगर हम बात करें यहाँ से लखनऊ की टीम से, तो लखनऊ की टीम भी आप देख लीजिए, के एल राहुल है, क्विंटन डिकॉक है, इवेन लुइस है, मनीष पांडे है, दीपक हुड्डा है, कुणाल पंड्या है। फिर हम बात करें कृष्णप्पा गौतम, दुष्मंता चमीरा, एंड्रू टाई या अंकित राजपूत, फिर हम बात करें रवि बिश्नोई और आवेश खान। तो दोनों ही टीमों की जो पॉसिबल प्लेइंग इलेवन है कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिल सकती है। चलिए फ्रेंड्स सबसे पहले हम बात देख लेते हैं ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन क्या रहने वाले हैं, साथ ही साथ हम बात करेंगे पेटीएम के क्वेश्चन के बारे में। उससे पहले फ्रेंड्स आप सभी को बता दूं, आप जो हमारा वीडियो देख रहे हो हमारे बैकअप चैनल पर देख रहे हो, हमारा जो ऑफिशियल चैनल है वो मनी गुरुजी के नाम से। ये इंटरफेस है टेलीग्राम पर। टेलीग्राम पर हमारे अड़तीस हज़ार तीन सौ यूजर जुड़ चुके हैं। आपको जो टेलीग्राम ज्वाइन करना है वो ओनली लिंक से करना है, जो कि मैंने दी है वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में। विनर भी आपको विनर भी जो होंगे वो यहीं पर अनाउंस होंगे और यहाँ पर एक लाख रुपये तक के गिव अवे डेली चल रहे हैं, तो गिव अवे भी आप ज्वाइन करते रहिए। चलिए देख लेते हैं क्या रहेगी मेरी टीम।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं कुछ ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन की बात करने वाला हूँ। अगर आप ग्रैंड लीग वगैरह खेल रहे हो तो किस तरह की कॉम्बिनेशन आप बना सकते हो। अब फ्रेंड्स आप जो ये इंटरफेस देख रहे हो वो देख रहे हो फैन टू प्ले ऐप का। अगर आपने अभी तक डाउनलोड नहीं किया तो उसकी लिंक भी मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी है। बहुत अच्छा ऐप है फैन टू प्ले और यहाँ पर रोजाना चलते हैं फ्री गिव अवे। यहाँ पर जो गिव अवे चल रहा है उसकी इन्फॉर्मेशन भी मैंने टेलीग्राम पर दे ही दी है। अगर नहीं दिए तो ऐप जैसे आप ओपन करोगे आपको फ्री गिव अवे दिख जाएगा, तो फ्री में खेलकर आप बहुत अच्छा विन यहाँ पर कर सकते हो। एंट्री फीस भी बहुत कम है और साथ ही साथ इन्होंने जो कॉन्टेस्ट क्रिएट कर रखे हैं वो बहुत अच्छे कर रखे हैं। तो एक बार जरूर से नजर उड़ेगा, एक बार डाउनलोड जरूर करना। लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगी फैन टू प्ले ऐप की। चलिए देख लेते हैं टीम कॉम्बिनेशन। तो फ्रेंड्स पहले तो मैं आपको ये बता देता हूँ कौन कौन से प्लेयर इस मैच में अवेलेबल हो सकते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए किस तरह से कॉम्बिनेशन बनाने। फिर हम बात करेंगे यहाँ पर एक एक कॉम्बिनेशन देखेंगे, एक बार हम टीम पर नजर डाल देते हैं। तो विकेट कीपर सेक्शन की बात करें, लोकेश राहुल है, क्विंटन डिकॉक के, मैथ्यू वेड जो कि हाई चांस है तीनों के खेलने के, इन तीनों में से आप किसी को भी लेकर चल सकते हो। फिर हम बात कर लें यहाँ से बल्लेबाजी सेक्शन की, तो बल्लेबाजी सेक्शन में ज़्यादा ऑप्शन नहीं है। मनीष पांडे, शुभमन गिल और इवन लुइस तीनों ही बेहतरीन चॉइस है। मार्कस स्टोइनिस नहीं है, काइलेस मेहर की भी जो न्यूज़ आ रही वो ये आ रही, ये भी नहीं है। फिर डेविड मिलर को आप ले सकते हो, मनन वोरा इस मैच में खेलते हैं तो आप ले सकते हो। बाकी जो ऑप्शन है वो सारे ही रिस्की रहने वाले, हालांकि अभिनव मनोहर का मौका दिया जा सकता है। तो तीन ही अच्छे ऑप्शन है, वो है मनीष पांडे, शुभमन गिल और इवेन लुइस। बात कर लें ऑलराउंडर सेक्शन की, तो ऑलराउंडर सेक्शन में जेसन होल्डर नहीं है। फिर हम बात करें हार्दिक पांड्या की, हार्दिक पांड्या एज ए बल्लेबाज अगर आप लेना चाहें तो ले सकते हो। रिसेंटली मैचों में ये गेंदबाजी नहीं कर रहे, अब इच्छा है इनकी पूरी तरह से फिट होते हैं तो ये गेंदबाजी भी कर सकते हैं, वो तो हमें मैच में ही पता चलेगा। फिर कृष्णप्पा गौतम है, कुणाल पंड्या है, यहाँ पर आपके पास दीपक हुड्डा का भी ऑप्शन है, विजय शंकर का भी ऑप्शन है, राहुल तेवतिया का भी ऑप्शन है। ऑप्शन बहुत सारे आपको देखने को मिलेंगे, उनमें से ही कोई ना कोई प्लेयर आपको ग्रैंड लीग वोन करवाएगा। मैंने लिया है कुणाल पंड्या और कृष्णप्पा गौतम को, क्यों लिया उसका रीजन ये है कि ये बल्लेबाजी के साथ गेंदबाजी से भी कंट्रीब्यूट करते हैं और अच्छे पॉइंट ये देकर जाते हैं। बात कर लें गेंदबाजी सेक्शन की, फ्रेंड्स टीम मैंने ऑलरेडी स्मॉल लीग वाले वीडियो में बता दिए। यहाँ पर मैं आपको कॉम्बिनेशन बताने के लिए बता रहा हूँ कौन से प्लेयर खेलेंगे और कौन से नहीं खेलेंगे और कौन से अच्छे हो सकते हैं, इसलिए मैं शॉर्ट में कवर कर रहा हूँ। अब आप देखोगे राशिद खान मेरी टीम में आ गए, लोकी फर्ग्यूसन, मोहम्मद शमी और रवि बिश्नोई, चारों ही मेन गेंदबाजों को मैंने लिया है। ब्लेसिंग मुजरबानी शायद इसमें नहीं है। फिर हम बात कर लें आवेश खान है, अंकित राजपूत है, इन दोनों को ले सकते हो, दोनों आप ग्रैंड लीग पिक बन सकते हैं। दुष्मंता चमीरा है, बहुत ही कमाल का गेंदबाज है दुष्मंता चमीरा भी। फिर आप देखोगे यहाँ पर बाकी के ऑप्शन सारे रिस्की रहने वाले, हालांकि डोमिनिक ड्रेक्स और एंड्रू टाई के खेलने के चांसेस फिफ्टी फिफ्टी हो सकता है, इन्हें मौका दिया जाए, ये भी हो सकता पॉसिबिलिटी है। तो चलिए फ्रेंड्स ज़्यादा बात हम यहाँ पर करेंगे नहीं, चारों ही मेन गेंदबाज को मैंने यहाँ पर लिया है। अब मैं टीम कॉम्बिनेशन आपको बता देता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए किस तरह से आप ग्रैंड लीग का कॉम्बिनेशन बना सकते हो। फैन टू प्ले ऐप भी डाउनलोड कर लेना, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं ग्रैंड लीग के कुछ कॉम्बिनेशन बताने वाला हूँ, तो प्लीज़ वीडियो को थोड़ा सा ध्यान से आप देखिएगा। साथ ही साथ फ्रेंड टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा, टेलीग्राम की लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, और लिंक से ही आपको ज्वाइन करना है, क्योंकि फ्रेंड्स जो हमारा वीडियो देख रहे हो वो बैकअप चैनल पर, हमारा ऑफिशियल चैनल मनी गुरुजी के नाम से। तो सबसे पहले कॉम्बिनेशन देखने से पहले हमारा पेटीएम कैश का जो क्वेश्चन है वो मैं आपको पूछ लेता हूँ। ध्यान रखना जो भी टॉप थ्री विनर होंगे जिन्होंने सबसे पहले राइट आंसर दिया होगा, पहले और दूसरे नंबर पर जो आएंगे उन्हें मिलेगा दो सौ दो सौ रुपये का पेटीएम कैश, और नंबर तीन पर जो आएंगे उन्हें मिलेगा सौ रुपये का पेटीएम कैश, मतलब पाँच सौ रुपये का गिव अवे है जो मनी गुरुजी फैमिली की, मनी गुरुजी की तरफ से, मतलब मेरी तरफ से। अब फ्रेंड्स अब बात कर लेते हैं पेटीएम कैश क्वेश्चन की। तो इस मेरा क्वेश्चन ये है कि इस मैच में शुभमन गिल कितने रन बनाएंगे। ध्यान रखना, इस मैच में शुभमन गिल कितने रन बनाएंगे। जल्दी से अपना कमेंट मुझे कर दीजिए, जल्दी से आंसर मुझे कमेंट कर दीजिए। ध्यान रखना, पहले तो मैं आपको बता दूं कि एक यूज़र एक ही कमेंट कर सकता है, कमेंट एडिट किया हुआ नहीं होना चाहिए। और फ्रेंड्स काफ़ी लोग जो आंसर दे रहे हैं वो ऐसे दे रहे हैं कि दस रन से ज़्यादा रन बनाएगा या फिर दस रन से बीस रन के बीच बनाएगा, ये वैलिड नहीं है। आपको एक करेक्ट नंबर बताना है, जैसा कि अगर दस रन बनाएंगे तो दस रन, बारह रन बनाएंगे तो बारह रन, इस तरह से आपको आंसर देने किसी रेंज में, या फिर आपको दस प्लस बीस प्लस ऐसा नहीं बताना है। चलिए फ्रेंड्स बात कर लेते हैं टीम कॉम्बिनेशन के बारे में। तो फ्रेंड्स आप टीम कॉम्बिनेशन देख सकते हो। यहाँ पर जो मेरी मुझे टीम ज़्यादा मजबूत नज़र आ रही है, के एल राहुल की टीम मुझे ज़्यादा मजबूत नज़र आ रही है, क्योंकि इनके पास के एल राहुल है, क्विंटन डिकॉक है, इवन लुइस है और मनीष पांडे। अगर ये चारों के चारों चल गए तो भैया मान के चलिए इसको डेढ़ सौ से ऊपर का ही आपको देखने को मिलेगा। चारों के चारों कमाल के प्लेयर है। फिर आप देखोगे इनके पास गेंदबाजी है, ये भी बहुत कमाल की है। अब प्रॉब्लम क्या आएगी, प्रॉब्लम ये आएगी, आप देखोगे क्विंटन डिकॉक, लोकेश राहुल, मनीष पांडे और इवन लुइस, अगर ये चार चलते हैं तो जाहिर सी बात है ये टीम पूरी तरह से फ्लॉप हो जाएगी, इनकी गेंदबाजी फ्लॉप हो जाएगी। हालांकि राशिद खान बल्लेबाजी से भी कंट्रीब्यूट करते हैं और गेंदबाजी करते हैं तो एक विकेट तो इन्हें मिल ही जाता है, तो राशिद खान पर हम थोड़ा सा भरोसा कर सकते हैं। लेकिन मोहम्मद शमी और लोकी फर्ग्यूसन डेथ ओवर में गेंदबाजी करते हैं तो कहीं ना कहीं इन्हें भी विकेट मिलने के चांसेस बन सकते हैं, इस बात को आप ध्यान में रखकर चलिएगा। तो इसीलिए तीनों ही मेन गेंदबाजों को मैंने लिया है, लेकिन मैंने थोड़ा सा भरोसा दिखाया रवि बिश्नोई जो कि विकेट टेकिंग गेंदबाज, अगर इस टीम की पहले बल्लेबाजी होती है तो रवि बिश्नोई को विकेट मिलने के चांसेस बढ़ जाते हैं, क्योंकि बहुत ही कमाल का गेंदबाज रवि बिश्नोई। कुणाल पंड्या बल्लेबाजी और गेंदबाजी से कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। कृष्णप्पा गौतम जो कि ये दोनों डिफरेंशियल पिक है, ये दोनों कोई भी प्लेयर नहीं लेके चलेगा, क्योंकि काफ़ी लोग क्या करेंगे हार्दिक पंड्या पर भरोसा कर रहे हैं, तो हार्दिक पंड्या पर मैं ज़्यादा भरोसा नहीं करूँगा, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है शायद वो गेंदबाजी ना करे। अगर करते हैं तो फिर अपना बैड लक होगा, लेकिन मुझे लग रहा है नहीं करेंगे, तो मैंने यहाँ पर कृष्णप्पा गौतम और कुणाल पंड्या पर भरोसा किया है। अब सेकंड जो मेरा कॉम्बिनेशन कॉम्बिनेशन होगा, अब फ्रेंड्स सेकंड कॉम्बिनेशन भी आप देख लीजिए। अब फ्रेंड्स सेकंड कॉम्बिनेशन में मैंने क्या किया है, सेकंड कॉम्बिनेशन में मैंने क्विंटन डिकॉक को मिस किया है, लेकिन मैंने क्या किया है यहाँ पर तीनों ही मेन बल्लेबाज मेरी टीम में आ गए। मैथ्यू वेड, शुभमन गिल दोनों ही टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज मेरी टीम में आ गए। विजय शंकर जो कि टॉप ऑर्डर बल्लेबाजी कर सकते हैं, गेंदबाजी भी कर सकते हैं। मोहम्मद शमी, लोकी फर्ग्यूसन, राशिद खान, तो इस टीम पर भी मैंने थोड़ा सा भरोसा दिखाया, इनके मेन गेंदबाजों को मैंने ले लिया, इनके मेन बल्लेबाजों को मैंने ले लिया। वहीं पर क्विंटन डिकॉक हालांकि मैंने नहीं लिया, थोड़ा सा रिस्क लिया। एक कॉम्बिनेशन में आप क्विंटन डिकॉक को ले सकते हो, क्योंकि यहाँ पर आप देखोगे चार अच्छे गेंदबाज, यहाँ पर विजय शंकर को भी मैं गेंदबाज मान के चलूंगा क्योंकि गेंदबाजी भी कर सकते। वहीं पर दुष्मंता चमीरा और आवेश खान दोनों ही पेसर को मैंने अपनी टीम में जगह दी है। अब तीसरा कॉम्बिनेशन आप देखोगे कैप्टन वाइस कैप्टन, ध्यान रखना कैप्टन वाइस कैप्टन आपकी आपकी इच्छा से बनाना। यहाँ पर मैंने ओनली आपको कैप्टन वाइस कैप्टन सेट करके दिया, आप आपकी इच्छा से रोटेट कर सकते हो। अब आप देखोगे ये जो टीम है मुझे बहुत ज़्यादा पावरफुल नजर आ रही है। फिर से बता दूं ये टीम मुझे बहुत ज़्यादा पावरफुल नजर आ रही है, क्योंकि Lokesh Rahul, Quinton de Kock, Evin Lewis, Manish Pandey, Dushmantha Chameera, Ravi Bishnoi, Avesh Khan, अगर इनकी बल्लेबाजी चल गई तो जाहिर सी बात है इनकी गेंदबाजी को कोई नहीं रोक सकता। अगर पहले बैटिंग लोकेश राहुल की टीम की आती है तो ये गेंदबाज काफ़ी कमाल कर सकते हैं। अगर इन्होंने अच्छा खासा स्कोर बनाया, दो सौ के करीब बना दिया तो मान के चलिए कि बहुत कमाल कर सकते हैं। फिर मोहम्मद शमी, राशिद खान को मैंने यहाँ पर लिया है, दोनों ही विकेट टेकिंग गेंदबाज। हार्दिक पंड्या बल्लेबाजी से कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, हालांकि गेंदबाजी का भरोसा नहीं तो आप इनकी जगह विजय शंकर, कृष्णप्पा गौतम, रा, राहुल तेवतिया या फिर कुणाल पंड्या। कुणाल पंड्या अच्छा ऑप्शन हो सकता है तो रिस्क ले सको तो यहाँ पर कुणाल पंड्या को ही रखिएगा। यहाँ पर शुभमन गिल, क्योंकि बल्लेबाजी में ज़्यादा ऑप्शन नहीं है, अगर कोई खेलता है तो बल्लेबाजी में आप रोटेट चेंजेस कर सकते हो। फ्रेंड्स इस तरह के कॉम्बिनेशन बनेंगे। कैप्टन वाइस कैप्टन आपकी इच्छा से आप चेंजेस कर सकते हो, जैसा कि रवि बिश्नोई भी एक बेहतरीन ऑप्शन हो सकता है आज के मैच में कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए। तो टीम से ज़्यादा छेड़छाड़ी नहीं करनी, ओनली एक ही जो ऑलराउंडर के जो प्लेयर है उन पर थोड़ा सा फोकस कीजिएगा, क्योंकि उन्हें बहुत लोग अवॉइड कर कर चल रहे हैं। ओनली हार्दिक पंड्या पर लोग भरोसा कर ले, लेकिन उनके हार्दिक पंड्या की फॉर्म आपको पता ही है किस तरह की चल रही है। अब फ्रेंड्स फिर से मैं पेटीएम के जो क्वेश्चन है उसको दोहरा देता हूँ। इस मैच में शुभमन गिल कितने रन बनाएंगे जल्दी से कमेंट करके अपना आंसर दीजिए। और फ्रेंड्स टेलीग्राम की लिंक भी वहीं पर आपको मिलेगी डिस्क्रिप्शन में, उसी लिंक से टेलीग्राम पर हमें फॉलो करना है, सर्च करके बिल्कुल भी नहीं करना है। फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक जरूर करना और हमारे इस बैकअप चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you very much.